तो नमस्कार, एक बार फिर से आप लोगों के सामने हाजिर हो गए एक नए प्लेइंग 11 को लेकर मैच नंबर 31। लगातार आईपीएल बढ़ता जा रहा है, मैचेस होते जा रहे हैं और शानदार तरीके से कई मुकाबले हमें देखने को मिल रहे हैं। आ, तो मैच नंबर 31 में सबसे पहले आरसीबी की प्लेइंग 11 को लेकर डिस्कस करेंगे। हाँ, मुझे इस जगह एक कमजोरी नजर आ रही है, उस कमजोरी को दूर करने की मैं कोशिश करूंगा, बताऊंगा आपको कि कैसे वो कमजोरी दूर की जा सकती है आरसीबी में। सबसे पहले पॉइंट टेबल पर आते हैं, छह मैच खेले हैं, चार जीते हैं, दो आ, हारे हैं, बस केवल आठ अंक है, शानदार तरीके से प्लस में रन रेट है, तो ये एक आरसीबी के लिए बहुत बेहतर है। जीत की पटरी पर लगातार बढ़ती चली जा रही है ये टीम, लेकिन इस टीम में कुछ कमियां हैं, उन कमियों को दूर किया जा सकता है, टीम बहुत शानदार हो जाएगी। सबसे पहले डुप्लेसिस बिल्कुल ठीक है, ये पुरानी टीम बता देता हूँ, फाफ डुप्लेसिस थे, अनुज रावत थे, विराट कोहली थे, मैक्सवेल थे, आ, प्रभु देसाई थे, उसके बाद में शाहबाज अहमद, कार्तिक, वनिंदु हसरंगा, हर्षल पटेल, हेजलवुड, मोहम्मद सिराज। इस टीम में मुझे एक चीज़ कमी नजर आती है, थोड़ी सी बस, आज ज़्यादा नहीं, एक चीज़ की कमी नजर आती है, वो मैं आपको बताऊंगा। देखिए डुप्लेसिस तो रहेंगे रहेंगे, डुप्लेसिस रहेंगे। मैं चाहता हूं कि डुप्लेसिस के बल्ले से एक तेज तर्रार शतक निकल जाए, जैसे राहुल के बल्ले से निकला है, उसके बाद में जोस बटलर के बल्ले से निकला है, उस तरीके से एक तेज शतक मैं डुप्लेसिस के बल्ले से चाहता हूं। अनुज रावत उनका साथ तो बेहतर दे रहे हैं, आ, लेकिन कभी कभी फेल हो जाते हैं। चलिए कंसिस्टेंट तो नहीं है, लेकिन हाँ एक ओपनिंग पार्टनरशिप ठीक है। विराट कोहली से आ, कुछ छोटी पारी जरूर देखने को मिली है, लेकिन एक बड़ी पारी विराट कोहली से भी हम उम्मीद लगा सकते हैं, जिस तरीके से ipl 2022 से पहले उम्मीद थी विराट कोहली से। आ, मैक्सवेल मैक्सवेल देखिए पिछले मैच में एक अच्छी तेज पारी खेलने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उसको फिनिश नहीं कर पाए आ, बड़े स्कोर तक, लेकिन मैक्सवेल ठीक है, अच्छे टच में नजर आ रहे हैं। उसके बाद में देखिए यहां पर थोड़ा सा कमी है, यहां पर थोड़ी सी कमी है। आ, प्रभु देसाई, देखिए इनको किस लिए खिलाया गया मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि प्रभु देसाई को आपने क्यों याद किया है प्रभु को। आ, मेरे हिसाब से प्रभु देसाई के आप दो चीज़ों के इस्तेमाल से आ, प्रभु देसाई के रिप्लेसमेंट के तौर पर आप दो खिलाड़ी को ले सकते हैं। देखिए मैं आपको बता देता हूं, नंबर एक आप महिपाल लोमरोड को ले सकते हैं। महिपाल लोमरोड एक बेहतर फिनिशर है, बेहतर। आप अंदाजा लगाइए जिस मैच में शाहबाज और दिनेश कार्तिक नहीं चले उस मैच में क्या होगा, क्योंकि अभी तक तो दिनेश कार्तिक और शाहबाज अहमद बेहतर तरीके से आरसीबी को फिनिश करके दे रहे हैं, अच्छे रन बना रहे हैं। अगर किसी मैच में नहीं चले तो वो महिपाल लोमरोड काम कर सकते हैं। महिपाल लोमरोड के पास वो काबिलियत है कि लंबे लंबे शॉट शाहरुख खान की तरह, जिस तरीके से घरेलू क्रिकेट में शाहरुख खान छक्के लगाते हैं, उसी तरीके से महिपाल लोमरोड भी खिलाड़ी हैं। तो मैं चाहता हूं कि देखिए आप, आप प्रभु देसाई को ऊपर खिलाने की बेहतर है आप शाहबाज को ऊपर खिलाइए, दिनेश कार्तिक उसके बाद में रहेंगे और महिपाल लोमरोड को रख लीजिए। इससे क्या होगा कि महिपाल लोमरोड के रूप में आपको निचले क्रम पर एक बेहतर फिनिशर मिल जाएगा। तो ठीक है, ये महिपाल लोमरोड है। लेकिन अब अगर महिपाल लोमरोड को नहीं लेते हो तो यहां पर आप अपनी गेंदबाजी को मजबूत कर सकते हो। एक, एक बेहतर है विकेट टेकिंग गेंदबाज है करण शर्मा।
कर्ण शर्मा इनकी आ, इनकी बेंच बेंच पर बैठे हुए हैं। तो कर्ण शर्मा को बहुत शानदार स्पिनर है, मैंने देखा है कर्ण शर्मा को, आपने भी आईपीएल में देखा होगा, सीएसके के लिए खेल चुके हैं, विकेट टेकर गेंदबाज है। तो यहाँ पर आप हसरंगा और मैक्सवेल के साथ एक विकेट टेकर आपके पास ऑप्शन हो जाएगा कर्ण शर्मा, और निचले डाउन पर आपको कर्ण शर्मा बल्लेबाजी करके भी दे सकते हैं, अच्छे हिट लगा देते हैं, चौके छक्के लगाना जानते हैं, तो इसलिए कर्ण शर्मा एक बेहतर ऑप्शन हो सकते हैं, या फिर महिपाल लोमरोड। इन दोनों का एक वाजिब हमें समझ में आती है बात की ये दोनों एक अच्छा फिनिशर है, एक अच्छा गेंदबाज है। लेकिन प्रभु देसाई मुझे समझ में नहीं आ रहे हैं कि आरसीबी अपनी टीम में क्यों खिला रहा है। शाहबाज को मैं चाहता हूं, शाहबाज को नीचे रखता है, मैं चाहता हूं कि शाहबाज को नंबर पांच पर खिलाया जाए और जो ये खिलाड़ी होगा ये नंबर आठ पर आना चाहिए, क्योंकि शाहबाज के बाद में आएंगे दिनेश कार्तिक, शाहबाज के बाद में दिनेश कार्तिक। तो मैं चाहता हूं कि शाहबाज को मैक्सवेल के बाद रखिए नंबर पांच पर, नंबर छह पर आप दिनेश कार्तिक को रख दीजिए और नंबर सात पर जो खिलाड़ी आएगा महिपाल या कर्ण शर्मा वो नंबर आठ पर रख दीजिए, क्योंकि प्रभु देसाई के साथ मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि आरसीबी क्यों जा रही है, मुझे उनके खेल पर बातें समझ में आती नहीं है। उसके बाद में देखिए वनिंदु हसरंगा, उसके बाद में तो वनिंदु हसरंगा ठीक है, वनिंदु हसरंगा यहाँ पर रहेंगे। हसरंगा तो खैर अच्छी गेंदबाजी भी कर रहे हैं, शानदार तरीके से आरसीबी के जीत में अहम योगदान दे रहे हैं। हर्षल पटेल के तो खैर क्या कहने, आ, हर्षल पटेल तो खैर जान है आरसीबी की गेंदबाजी की। उसके बाद में हेजलवुड, बिल्कुल आ, हेजलवुड को मैं चाहता हूं कि हेजलवुड बल्लेबाजी में ऊपर आए, वनिंदु हसरंगा के ऐसे ऊपर, दिनेश कार्तिक के बाद हेजलवुड, क्योंकि हेजलवुड के पास लंबे शॉट लगाने की काबिलियत है, बहुत शानदार खिलाड़ी हैं, एक अच्छा आ, आ, मतलब कह सकते हैं कि एक कॉकटेल मिल गया है गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी का आरसीबी को। उसके बाद में सिराज, आ, सिराज ने पिछले मैच में अच्छी गेंदबाजी की थी, मैं चाहता हूं कि इसी तरीके से गेंदबाजी करे। तो ये एक आरसीबी की प्लेइंग इलेवन मेरे हिसाब से रहेगी। डुप्लेसिस, अनुज रावत, कार्तिक, मैक्सवेल के बाद में शाहबाज अहमद, उसके बाद में दिनेश कार्तिक और दिनेश कार्तिक के बाद में महिपाल लोमरोर को मैं चाहता हूं कि महिपाल लोमरोर को प्रभु देसाई की जगह मौका मिले। अगर महिपाल लोमरोर को नहीं लेते हैं तो अपनी गेंदबाजी को ये मजबूत कर सकते हैं कर्ण शर्मा के रूप में। कर्ण शर्मा इनके पास बेंच पर बैठे हुए हैं, अच्छे विकेट टेकर गेंदबाज हैं, निचले राउंड पर बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। कर्ण शर्मा की गेंदों को आपने देखा भी है, एक अच्छे विकेट टेकर गेंदबाज हैं स्पिनर के तौर पर। तो इनके पास तीन तेज गेंदबाज हो जाएंगे और उसके बाद में तीन स्पिनर हो जाएंगे, तो एक अच्छे ऑप्शंस हो जाएंगे डुप्लेसिस के पास गेंदबाजी के, अगर कर्ण शर्मा को आप ले लेते हो, क्योंकि पिच, हम देख रहे हैं आईपीएल में कि पिच पर स्पिनर्स को मदद मिल रही है, स्पिनर्स जो है वो बीच के ओवर्स में विकेट निकाल रहे हैं। हमने राहुल चाहर को देखा, हमने उसके बाद में चहल को देखा, हमने रवि बिश्नोई को देखा, तो हमने इस तरीके से लगातार स्पिनर्स को कामयाब होते हुए देखा है। तो इसीलिए मैं चाहता हूं कि कर्ण शर्मा को अगर बीच के ओवर्स में शामिल कर लिया गया आरसीबी में तो बहुत बेहतर होगा। तो आपका मेरे इस प्लेइंग इलेवन पर क्या कहना है? क्या आपको लगता है कि वास्तव में आरसीबी में एक खिलाड़ी आ, की मिसिंग है, यहां पर एक खिलाड़ी शामिल हो जाए तो मजबूत टीम हो जाएगी? आपका जो भी मानना है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो चलेगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें, क्योंकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ आपको मेरी जानकारी मिल जाएगी।